क्वेश्चन दिया है which of the following compound has negligible enol content. Four option में जितने भी कंपाउंड दिए हैं ये सभी कीटो फॉर्म में डले हैं और हमें ये चेक करना है कि, कि कौन सा कीटो फॉर्म enol फॉर्म में कन्वर्ट नहीं होगा। ठीक है, तो आप ऐसे समझ लीजिए जो कीटो फॉर्म ज़्यादा स्टेबल होगा तो उसका enol फॉर्म नहीं बनेगा, क्योंकि ऑलरेडी वो कीटो फॉर्म स्टेबिलिटी के मोड में है, इस वजह से वो enol content में नहीं जाएगा। अगर enol फॉर्म बनाएगा भी तो अनस्टेबल बनेगा और कोई भी कंपाउंड स्टेबिलिटी से अनस्टेबिलिटी की तरफ नहीं जाना चाहता। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। जो ए में डला हुआ है तो कंडीशन क्या है, कीटो फॉर्म वही enol फॉर्म में कन्वर्ट हो सकता है जिसमें कीटो ग्रुप का जो नेक्स्ट कार्बन होता है अल्फा कार्बन, अगर अल्फा कार्बन में हाइड्रोजन प्रेजेंट है। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो ये कीटो ग्रुप डला हुआ है, इसका नेक्स्ट कार्बन क्या अल्फा कार्बन, यहाँ पर क्या लगा है अल्फा कार्बन। ठीक है, ये तो पोर्शन आपका कॉन्जुगेशन में आ रहा है, double bond single bond double bond. ठीक है, तो यहाँ से आप हाइड्रोजन नहीं निकाल सकते। अगर हम इस अल्फा कार्बन के बारे में बात करें तो यहाँ पर हाइड्रोजन लगे हुए हैं, मतलब इसका enol फॉर्म बनाया जा सकता है। बनाने की कोशिश करते हैं। देखिए जो हमारे पास में कंपाउंड है, ये आपका कंपाउंड कुछ ऐसे है और इसमें दो कीटो ग्रुप लगे हैं, एक कीटो ग्रुप ये हो गया और एक कीटो ग्रुप ये आपका ये लगा है, ये हो गया आपका डबल बॉन्ड। ठीक है, यहाँ पे हाइड्रोजन लगा हुआ है, लीजिए मैंने हाइड्रोजन लगा दिया। अब देखिए अगर मैं इस हाइड्रोजन को रिमूव करता हूँ तो इस सिस्टम में कॉन्जुगेशन डेवलप और हो जाएगा। यहाँ पे जैसे आ जाएगा, इस कार्बन के पास में आएगा नेगेटिव चार्ज, यहाँ पे हो जाएगा positive charge, double single है नेगेटिव चार्ज और डबल सिंगल नेगेटिव चार्ज, तो कॉन्जुगेशन आ रहा है। तो हाइड्रोजन हटाने से इस सिस्टम में कॉन्जुगेशन और भी पैदा हो रहा है, इसकी स्टेबिलिटी और भी बढ़नी चाहिए। अब देखते हैं होता क्या है। जब ये नेगेटिव चार्ज आपका कॉन्जुगेटेड सिस्टम में आएगा तो रेजोनेंस होगा, क्योंकि जहाँ कहीं भी कॉन्जुगेशन होगा वहाँ पर होगा रेजोनेंस, और रेजोनेंस की वजह से क्या होता है, सिस्टम की स्टेबिलिटी बढ़ती है। जब ये नेगेटिव चार्ज आपका इधर आएगा तो as result oxygen being more electronegative electron density pull करेगा। अब देखिए आगे होता क्या है, ये है आपका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हो गया। तो ये साइक्लिक रिंग जो है आपका ज्यों का त्यों रखा हुआ है, ये साइक्लिक रिंग, यहाँ पे कीटो ग्रुप लगा है, ये डबल बॉन्ड ज्यों का त्यों रखा है। जब ये नेगेटिव चार्ज इधर जाएगा बनाएगा डबल बॉन्ड। ठीक है, ये डबल बॉन्ड हो गया सिंगल बॉन्ड, एक ऑक्सीजन के पास में आएगा नेगेटिव चार्ज, ये नेगेटिव चार्ज आएगा क्योंकि हेड है, नेगेटिव चार्ज आएगा, ये नेगेटिव चार्ज H plus को अट्रैक्ट करेगा। लीजिए आपका enol फॉर्म रेडी हो गया। ये डबल बॉन्ड क्या है इन, और ये हो गया ऑल enol हो गया। ठीक है, अच्छा अब ध्यान दीजिए, अगर मैं इस पोर्शन के बारे में बात करूँ, इस पोर्शन ये साइक्लिक रिंग आया हुआ है, तो इसमें कितने पाई इलेक्ट्रॉन टोटल आ रहे हैं, four pi electron. Two pi electron यहाँ से, एक पाई मान में दो पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो टू पाई इलेक्ट्रॉन यहाँ से, टू पाई इलेक्ट्रॉन यहाँ से, तो टोटल कितने हो जाते हैं, फोर पाई इलेक्ट्रॉन हो गए। अच्छा, यहाँ पे अगर आप देखें क्या ये साइक्लिक रिंग है, साइक्लिक रिंग है, ठीक है। अच्छा, इसमें पूरे रिंग में क्या कॉन्जुगेशन आ रहा है कि यहाँ पे अगर आप देखें, देखिए हर एक कार्बन अगर आप देखें तो ये आपका क्या हो जाएगा, sp2 हो, ये sp2, ये sp2, ये आपका sp2, ये अभी आपका sp2 हो गया। तो हर एक कार्बन क्या हो गया, sp2 हो गया। और अगर sp2 है तो क्या हो जाएगा, चेन क्या हो जाएगी, प्लानर हो गई, मतलब ये सभी ग्रुप प्लानर में चले जाते हैं। अब देखिए, अच्छा ये पोर्शन अगर आपको थोड़ा सा डाउट करे कि भाई यहाँ पे जो कार्बन है ये डबल बॉन्ड बाहर निकला है, तो आप ऐसे कर लीजिए, oxygen being more electronegative than carbon, oxygen क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन पुल करेगा, तो ऑक्सीजन के पास में आएगा नेगेटिव चार्ज और इस कार्बन के पास में आना चाहिए पॉजिटिव चार्ज। अगर मैं रिंग को निकाल बाहर करता हूँ, जैसे आपका ये हो गया, कुछ ऐसा बनेगा, ये खाली रिंग के बारे में बात कर रहा हूँ, ये डबल बॉन्ड है, लीजिए लिख दिया, ये डबल बॉन्ड है, ये लिख दिया, और इस कार्बन में आएगा पॉजिटिव चार्ज। अब बताइए ये जो रिंग मिला हुआ है इसमें एरोमेटिक करेक्टर हो, होगा कि एंटी एरोमेटिक करेक्टर होना चाहिए। यहाँ पे अगर आप देखें तो कितने पाई इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, 4 pi electron, double bond, single bond, double bond, 2 pi electron यहाँ से मिलेंगे और 2 पाई इलेक्ट्रॉन आपको यहाँ से मिल जाएंगे। तो कितने पाई इलेक्ट्रॉन होगा, 4 पाई इलेक्ट्रॉन। पॉजिटिव के पास में तो है नहीं, पॉजिटिव कर क्या रहा है, ये कंप्लीट कॉन्जुगेशन कंप्लीट कर रहा है, कंप्लीट कॉन्जुगेशन बना रहा है, सॉरी कंप्लीट कॉन्जुगेशन बना रहा है। Double single positive charge, double single positive charge, ये हो गया। साइक्लिक रिंग है, हर एक कार्बन sp2 hybridise है और प्लानर हो गया। तो ये जो कंडीशन हमने अभी निकाला हुआ है, ठीक है, तो ये कंडीशन अप्लाई होती है किसके लिए, एंटी एरोमेटिक कंपाउंड के लिए। और एंटी एरोमेटिक जो कंपाउंड होता है क्या होता है, हाईली अनस्टेबल होता है, हाईली अनस्टेबल होता है। और दुनिया का कोई भी कंपाउंड इस फॉर्म में नहीं जाना चाहता क्योंकि अनस्टेबिलिटी गेन करेगा। कोई भी कंपाउंड अनस्टेबिलिटी गेन नहीं करना चाहता, वो हमेशा स्ट्रगल करते हैं वो स्टेबिलिटी गेन करने के लिए, ठीक है ना भाई। यहाँ पे अगर आप देखें जो ये कीटो फॉर्म डला हुआ है, अगर मैंने इसका enol फॉर्म बनाया तो इसमें कौन सा करेक्टर आ जाता है, एंटी एरोमेटिक। मतलब क्या है कि ये आपका हाईली अनस्टेबल सिस्टम में कन्वर्ट हो रहा है और ये कंपाउंड नहीं चाहेगा कि मैं हाईली अनस्टेबल सिस्टम में कन्वर्ट हूँ, तो इस वजह से ये क्या होगा, ये स्टेबिलिटी से स्टेबिलिटी से अनस्टेबिलिटी की तरफ जा रहा है। यहाँ पे अगर आप देखें कॉन्जुगेटेड सिस्टम ऑलरेडी डला है, double single double single double, ठीक है, कॉन्जुगेशन है तो ऑलरेडी स्टेबिलिटी में, और ये स्टेबिलिटी से अनस्टेबिलिटी की तरफ नहीं जाएगा, मतलब ये नहीं चाहेगा कि मुझसे enol content बने, कोई भी enol फॉर्म बने, क्योंकि उसमें आ जाता है एंटी एरोमेटिक करेक्टर। तो मैं समझता हूँ कि आप लोगों को ये चीज़ें क्लियर हो रही होंगी कि इस कंपाउंड का enol content पॉसिबल क्यों नहीं है, क्योंकि जब ये इसका enol फॉर्म बनाया जाता है तो उसमें आ जाता है कौन सा करेक्टर, एंटी एरोमेटिक करेक्टर, जो हाईली अनस्टेबल होता है। कोई भी कंपाउंड स्टेबिलिटी से अनस्टेबिलिटी की तरफ नहीं जाना चाहता। तो आप फर्स्ट ऑप्शन में ही बोल सकते हैं कि सर ये इसका ऑप्शन ए होना चाहिए, इसका enol content नहीं बनाया जा सकता क्योंकि वो हाईली अनस्टेबल हो जाता है, ठीक है। अगर बाकी में देख तो जैसे मेरे पास में ये कंपाउंड डला हुआ है, इसमें अगर आप देखें जो अल्फा ये नो सॉरी कीटो ग्रुप है, कीटो ग्रुप का नेक्स्ट कार्बन अल्फा कार्बन, यहाँ पर हाइड्रोजन है। अगर यहाँ पर हाइड्रोजन है, यहाँ पर हाइड्रोजन है तो इसका enol content बनाया जा सकता है। कीटो ग्रुप का नेक्स्ट कार्बन अगर हाइड्रोजन है तो enol content बनेगा। चलिए ट्राई करते हैं। यहाँ पे मेरे पास में ये कंपाउंड डला हुआ है, ठीक है, ये डबल बॉन्ड ओ हो गया, डबल बॉन्ड ओ हो गया, ये डबल बॉन्ड ओ हो गया। यहाँ पर हाइड्रोजन है, अगर मैं इस हाइड्रोजन को हटाता हूँ, ये पॉजिटिव हो गया, नेगेटिव हो गया, तो इस सिस्टम में कॉन्जुगेशन और जनरेट होता है। देख सकते हैं double single negative, double single negative, conjugation आ गया। कॉन्जुगेशन है तो रेजोनेंस होना चाहिए। ये नेगेटिव चार्ज ऐसे जाएगा और oxygen being more electronegative electron DC pull करेगा। तो होता क्या है अल्टीमेटली जो हमारे पास में जो दूसरा फॉर्म मिलेगा, ये साइक्लिक रिंग है, ये बॉन्ड बिल्कुल, ये कीटो ग्रुप सेफ है, ये कीटो ग्रुप सेफ है। अब देखिए जब नेगेटिव चार्ज इधर जाएगा तो डबल बॉन्ड बनाना चाहिए, ये डबल बॉन्ड से हो जाएगा सिंगल बॉन्ड, ऑक्सीजन के पास में होगा नेगेटिव चार्ज, ये नेगेटिव चार्ज H plus को अट्रैक्ट करेगा। लीजिए आपका ये enol फॉर्म रेडी हो गया, इन और ये हो गया ऑल, ठीक है ना भाई, ये हो गया इन एंड ऑल। अब ध्यान दीजिए केयरफुली, ये जो सब्सटेंस डाला है मेरे पास में, इसमें कौन सा करेक्टर आ रहा है। यहाँ पे अगर मैं इस बॉन्ड को ब्रेक करता हूँ, जैसे ये नेगेटिव हो गया, ये पॉजिटिव हो गया, और इस बॉन्ड को ब्रेक करता हूँ, ये नेगेटिव हो गया, ये पॉजिटिव हो गया, तो अगर मैं खाली रिंग को स्टडी करना चाहूँ तो मेरे पास में रिंग कुछ ऐसे आएगा भाई, ये डबल बॉन्ड है, पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे आएगा, यहाँ पे आएगा। अगर आपसे पूछूं कि इस रिंग में कौन सा करेक्टर आ रहा है, यहाँ पे आप बोल सकते हैं कि सर इसमें टू पाई इलेक्ट्रॉन है, टू पाई इलेक्ट्रॉन है, इसमें टू पाई इलेक्ट्रॉन है। क्या ये रिंग साइक्लिक है? साइक्लिक है। यहाँ पर क्या कॉन्जुगेशन है? कंप्लीट कॉन्जुगेशन है, double single positive, double single positive, ठीक है। हर एक कार्बन sp2 हाइब्रिडाइज है, है तो ये प्लानर रिंग होनी चाहिए। अगर ये condition two pi electron, six pi electron, ten pi electron आते हैं तो उसमें कौन सा करेक्टर होता है? एरोमेटिक। ये एरोमेटिक करेक्टर होता है। तो ये समझ लीजिए कि इस कंपाउंड का जो enol content होगा मैक्सिमम होगा, क्योंकि ये आपका यहाँ से स्टेबिलिटी की तरफ जा रहा है। हर एक कंपाउंड चाहता है मैं स्टेबल हो जाऊँ, ठीक है। एरोमेटिक करेक्टर आ गया, हाईली स्टेबिलिटी, ठीक है, बहुत ज़्यादा स्टेबिलिटी आ जाने की वजह से ये चाहेगा कि मैं इस फॉर्म में रहूँ, ठीक है। तो बहुत ही आसानी से enol content इसका बन जाएगा, बहुत ही ज़्यादा बनेगा, ठीक है। अच्छा, अगर हम इसके बारे में बात करें, क्या इसका enol content बनाया जा सकता है? यहाँ पे अल्फा कार्बन है, इस कीटो ग्रुप का, इस कीटो ग्रुप का नेक्स्ट कार्बन अल्फा कार्बन, इस कीटो ग्रुप का नेक्स्ट कार्बन क्या हो गया? अल्फा कार्बन, इसका enol फॉर्म बनाया जा सकता है, ठीक है। इसमें अगर आप देखें तो यहाँ पे जो कीटो ग्रुप है, ये जो आपका कीटो ग्रुप है अल्फा कार्बन, ये अल्फा कार्बन, ये जो कीटो ग्रुप है इसका अल्फा कार्बन, ये भी अल्फा कार्बन हो गया, तो इसका enol content बनाया जा सकता है। अगर आप इसका enol content बनाएं तो इसमें क्या जाएगा? हाइड्रोजन बॉन्डिंग, तो अच्छा खासा enol content बनने वाला है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि किसमें enol content नेग्लिजिबल बनेगा, इसका बनेगा। अगर चाहें तो इसका मैं बता सकता हूँ। देखिए होगा क्या, यहाँ पे जो आपका सी एच जो हमारे पास में क्या था भाई, ये जो आपका सी एच सी एच थ्री है, तो मैं क्या करता हूँ इस सी एच थ्री को मैं ऐसे कुछ लिख लेता हूँ। ये आपका जैसे मैं इसको यहाँ पे, अच्छा ये कलर यूज कर लेते हैं, जैसे आपका ये हो गया, ये था सी एच थ्री था, तो मैं सी एच थ्री को सी एच टू एच कर लेता हूँ, ध्यान दीजिए केयरफुली। और ये सी डबल बॉन्ड ओ हो गया, ये सी एच टू हो गया, फिर इसके बाद में सी डबल ओ है और ये आपका सी एच थ्री है, ठीक है। अब देखिए अगर मैं इस हाइड्रोजन को हटाता हूँ, ये होगा पॉजिटिव, ये हो जाएगा नेगेटिव। अब यहाँ पे क्या कॉन्जुगेशन आ गया, आ गया, तो double double single negative charge, ये नेगेटिव चार्ज आएगा रेजोनेंस में और ये आपका बॉन्ड ब्रेकिंग हो जाता है। जो दूसरा फॉर्म मिलेगा हमारे पास में, तो ये जो सी एच टू आया हुआ है, ठीक है, नेगेटिव चार्ज इधर आएगा तो बनाएगा डबल बॉन्ड, ये कार्बन हो गया, ये ऑक्सीजन हो गया, इस ऑक्सीजन के पास में होगा नेगेटिव चार्ज, ये नेगेटिव चार्ज हाइड्रोजन को खींच लेगा तो ये हो जाएगा ओ एच। अब बाकी का पोर्शन क्या सेफ रखा है, रखा हुआ है, लीजिए मैं ज्यों का त्यों रख देता हूँ, ये आपका सी एच थ्री हो गया। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान दें, ये ऑक्सीजन और हाइड्रोजन क्या आ रहा है भाई, पास पास में आने की वजह से क्या हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाएंगे, ऑफकोर्स हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाएंगे। तो अगर enol content में कंप्लीट कॉन्जुगेटेड सिस्टम आ जाता है एरोमेटिक करेक्टर वाला, और ये तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग बन जाए तो वो आपका मैक्सिमम enol content माना जाएगा। तो इसमें अच्छा खासा enol content, इसमें सबसे ज़्यादा क्योंकि एरोमेटिक करेक्टर आ रहा है, इसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग आ रहा है, इसका भी enol content पॉसिबल है और इसका enol content लीस्ट पॉसिबल होगा, समझ लीजिए बनेगा ही नहीं। तो ऑप्शन कौन सा होना चाहिए, A option is the right answer.